नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? तीन राज्यों में भाजपा की सरकार बन रही है। पाँच राज्यों में चुनाव हुए, एक में कांग्रेस की सरकार बनी और एक राज्य में स्थानीय सरकार बनी और तीन राज्य में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है। यानी कि ये कहा जाइए जा रहा था कि इस बार मुकाबला काफ़ी कठिन होने वाला है और राज्य के जो स्थानीय मुद्दे थे और जो राज्य सरकारों की जो घोटाला और घपले की जो बातें निकल करके सामने आ रही थी, उस पर काफ़ी चर्चा थी और हर तरफ ये कहा जा रहा था कि इस बार बड़ा उलटफेर होने वाला है और कांग्रेस अच्छा प्रदर्शन करने वाली है। जो राजनीतिक पंडित हैं वो तो ये कह रहे थे कि छत्तीसगढ़ में तो बिल्कुल ही एक तरफा कांग्रेस की सरकार दोबारा से आने वाली है। मध्य प्रदेश के बारे में तो कोई बात ही नहीं करना है, मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस की सरकार बनेगी। और राजस्थान की बात जब आती थी तो राजस्थान में ये था कि वहाँ पे मुकाबला कांटे का है, यानी कि 50-50 चांस है दोनों का। लेकिन अभी भी भारत की जनता का जो मूड है वो विकास और वो चाहती है कि सुख और शांति स्थापित हो हर राज्य में, और जिसको देखते हुए भारत की जनता ने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी को वोट किया और वोट ही नहीं किया, काफ़ी ही ज़्यादा बहुमत से सरकार इस बार फिर से वापस लौट करके आई है। यानी कि जो ये कहा जा रहा था वो बिल्कुल ही अलग हुआ, यहाँ तक कि एग्जिट पोल के अनुमान भी कमज़ोर साबित हुए। तो ये आंकड़े जो और ये जो रिजल्ट आए हैं ये अलग कहानी दर्शा रहे हैं। ये ये कह रहे हैं कि अब भारत की जनता इतनी समझदार हो चुकी है कि उसे विकास चाहिए, उसे शिक्षा चाहिए, उसे स्वास्थ्य चाहिए, उसे खोखले वादे और जो झूठी तस्वीरें जो दिखाई जा रही है उस पे उनका भरोसा नहीं है। इसीलिए आलोचना काफ़ी हो रही थी, काफ़ी ज़्यादा बातें हो रही थी और ये कहा जा रहा था कि सरकार इस बार भारतीय जनता पार्टी की बहुत ही कमज़ोर साबित होने वाली है। लेकिन निर्णय कौन करता है? निर्णय करना होता है आम जनता को, और आम जनता ने फिर से एक बार अपना निर्णय दिखा दिया है। और ये निर्णय ही नहीं है, ये एक नया शब्द आजकल आया ना, मोदी की गारंटी, तो ये गारंटी है, वास्तव में ये गारंटी है, क्योंकि देश आगे बढ़ रहा है और देश का जो ग्रोथ है वो लगातार बढ़ रहा है और इस बात को भारत की जनता स्वीकार करती है। और भारत की जनता के साथ साथ मैं इसलिए बार बार भारत की जनता कह रहा हूं क्योंकि आगे आने वाला है लोकसभा चुनाव।
और लोकसभा चुनाव के पहले का ये सेमीफाइनल था। 2024 में जो लोकसभा चुनाव होगा उसकी तस्वीर आज ही कह दी गई है, आज ही बना दी गई है कि आप कितना भी आक्रमण कर लें, आप कितने भी गलत भाषा का प्रयोग कर लें, आप कितने भी इधर उधर की बातें कर लें, लेकिन जनता ने मन बना लिया है कि 2024 में एक बार फिर से मोदी की सरकार आनी है। और मोदी यानी कि गारंटी, जीत की गारंटी, अस्थाई की गारंटी, शिक्षा की गारंटी, रोजगार की गारंटी, स्वास्थ्य की गारंटी। इसलिए ये जो परिणाम आपको सामने जो दिखे हैं, ये परिणाम कोई ऐसे ही नहीं है, ये किसी के कहने पे नहीं आया है। जनता ये चाहती है भारत के कि भारत में अब विकास हो, भारत आगे बढ़े। अभी तक के पिछले जो करीब करीब साठ पैंसठ सालों की जो सरकार थी पीछे की कांग्रेस की, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ खोखले वादे, घपले घोटाले के सिवा और कुछ नहीं किया है। तो इसलिए ये जो सामने जो आपको दिख रहा है ना रिजल्ट, इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है और वो कहानी है विकास की। तो अब ये मान के चलिए कि जो भी अगर गलत बात करते हैं, आपस में लड़ाने की बात करते हैं, खोखले वादे करते हैं, तो उनकी सरकार नहीं आने वाली है। सरकार किसकी आएगी? जो विकास करेगा, जो स्वास्थ्य की बात करेगा, जो शिक्षा की बात करेगा। तो ये एक सेमीफाइनल था जिसमें कि भारतीय जनता पार्टी ने काफ़ी अच्छी जीत हासिल की है। तो आगे आने वाले लोकसभा चुनाव में भी यही प्रदर्शन उम्मीद है कि दोहराया जाएगा। तो बने रहिए चैनल पे, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लगातार आपको लोकसभा चुनाव से संबंधित सारे अपडेट्स मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।